मरियादा पुर्शोत्तम भगवान श्री राम की जन्मस्तली अयोध्या धाम से श्री राम जन्म भूमी पर बने प्रबू के इस भव्य और दिव्य मंदिर का अद्बुत नजारा हम सभी के समक्ष है बड़ा ही सुंदर दर्शे ये आप देख पा रहे है अयोध्या धाम से प्रबू की प्राण प्रतिस्ता से पहले मंदिर पूरी तरीके से एकदम अलोकिक छटा विखेरता हुआ यहाँ पर हमें दर्शन दे रहे है और प्रवेश जैसे ही आप करते हैं तो यहाँ पर आप दे प्रवेश करते हैं यह बड़ा ही सुंदर नजारा आपके समक्ष है देख सकते हैं आप यहाँ से प्रवेश द्वार बना हुआ है और बड़ा ही भव्य और दिव्य प्रभू का यह मंदिर बनकर तयार हुआ है और पूरी तरीके से तरेता युक की याद दिलाता हुआ आय अलग प्रकार के फूलों को प्रभु के मंदिर में लगाया गया है और हर खंबे पर हर दीवार पर हर जगे पर एक अनोखी नकाशी के द्वारा बड़े ही सुन्दर तरीके से प्रभु के इस धाम को प्रभु के महल को तयार किया गया है जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं 500 वर और कई लोगों के अतक प्रयासों के बाद ये बड़ा ही अद्बुत अवसर हम सभी के समक्ष आया है और यहां पर 22 जन्वरी को प्रान प्रतिष्ठा होने के बाद हमारे देश के यशश्वी प्रदान मंदरी श्री नरेंडर मोदी जी के द्वारा जब भगवान की आखों उपर से पटियां उतारी जाएगी तो उसके बाद 23 जन्वरी से पूरे विश्व को पूरे भारत के सभी सनातनियों को प्रभुराम के रामलला के अद्बुत दर्शन करने का आवसर प्राप्त होगा और ये उससे पहले बड़ा ही सुन्दर नजारा जो की हम देख पा रहे है आयुद्या धाम में प्रभु श्री राम के भव्य और दिव्य मंदिर का जो हम सभी के समक्ष आज इतिहास बनकर खड़ा हुआ है और बड़ा ही अद्बुत हम सभी के लिए पल है देख सकते हैं आप विबिन तरह के फूलों से पूरे मंदिर को सजाया गया है लाल पेल गुलाबी हर तरह के फूलों का उप्योग यहां पर प्रभु के इस मंदिर को बड़े ही सुन्दर तरीके से सजानी के लिए किया गया है और बहुत ही अद्बुत ये दर्शन हम सभी इसके कर पा रहे है यह हमारे लिए बड़े ही सौभागी की बात है जो कि आप बड़े ह अद्बुत दिव्य तरीके से अयुध्या में प्रभु श्री राम की जन्मस्थली पर श्री राम के इस अद्बुत मंदिर का दर्शन कर पा रहे है जै श्री राम हरे महादेव मिलते है अगले वीडियो में किसी नई जानकरी के साथ तपता के लिए जै श्री राम